जैसा कि हम अपनी पिछली काफी वीडियोज में कस्टोडियल किलिंग्स और फेक इंकाउंटर की बात कर चुके हैं, इन किलिंग्स पर पहले भी कई पॉलिटीशिन्स ने उंगलियां उठाई हैं, even some are under CBI इन्वेस्टिगेशन, लेकिन जो लेटिस न्यूस सुनने में आ रह दरसल उनके ये questions गैंक्स्टर पॉलिटीशन मुक्तर अंसारीज एड संजीव महेश्वरी जीवा के लखनव कोट प्रमाइसिस में मरने के बाद आए, जीवा was an accused in the murder of senior भार्थय जंता पार्टी लीडर ब्रमदत दुवेदी, जीवा was brought to the court when he was shot by a man dressed as a lawyer while he was entering a courtroom, इस incident के एक एक ट्वीट में कपिल सिब्बल ने कहा, how and why, 41 people have been killed in police custody in UP since 2017 to 2022, recently, जीवा shot dead in लखनव कोट in police custody, अतिक एन अश्रफ shot dead while in police custody, तिलू तजपुरिया shot dead in तिहार, अमिट जी, are you not worried, we are, जैसे कि आप जानते हैं कि ऐसा ही एक incident हमें देखने को मिला था दो महीने पहले, जब गैंक्स्टर पॉलिटीशिन अतिक एहमद और एन इस ब्रदर अश्रफ वर गन डाउन बाई थ्री एसिलेंट्स, वाइल बिंग टेकन पुलिस कस्टेडी तो ए हॉस्पिटल पॉर मेडिकल एक्जामिनेशन इन प्रियागराज, तब भी opposition parties ने UP गर्वर्मेंट और सेंटर पर सवाल उठाए थे, लेकिन अब इस रेस में कपिल सिब्बल का नाम भी जुड़ गया है, अब सोचने वाली बात ये है कि क्या ये किलिंग्स गैंग वार का हिस्सा है, या फिर like many says, it is a staged killings of police themselves, इसी के बीच कपिल सिब्बल का हो मिनिस्टर से ये सवाल करना कि क्या आप आपको चिंता नहीं है, शायद सही भी है, जीवा की death के बाद उसकी wife पायल महिश्वरी ने court के सामने permission मांगी है to attend her husband funeral, petitioner ने आर्ग्यो किया है कि उन्हें भी gangster chart में name किया गया है, इसलिए उसे एक दिन की protection चाहिए to attend the funeral, Justices, Anirudha Boss and Rajesh Bindal के bench ने matter को शुकरवार को सुनव आई पे रखा है, let us know your views and keep following Law Chakra for more news and updates.